अलो फ्रेंड्स विल्कम अगें इन सुपर्जी गेटरिक आज का ये वीडियो आपके लिए काफी ज़दा महत्पुर्ण होना है क्योंकि इस वीडियो में हम SSC CGL के Admit Card के बारे में बात करेंगे इसको कैसे हम डाउनलोड कर सकते हैं आए इस वीडियो में हम देखते हैं सबसे पहले आप Google पे सरकारेजल.com टाइप करेंगे तो उसके बाद ऐसा पेज़ खुल के आएगा इसके बाद आपको सीधे यहां पे जाना है एड्मिट कार्ड वाले आप्शन में एड्मिट कार्ड में देखिए यहां पे दिख रहा होगा SSC CGL 2019 Tier 1 एड्मिट कार्ड इस पे आपको क्लिक करना है तो उसके बाद जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा फेज खुल के आएगा इसके बाद आपको यहां पे जाके download, admit card, CR region, other region पे click करना है आप CR region से हैं यहाँ पर click करेंगे और admit card, other region के हैं तो यहाँ पर click करेंगे तो जिससे आपको कुछ ऐसा phase खुल के आएगा जिसमें अब आपको download कैसे करना है अगर आपको registration ID पता है तो यहाँ पर registration ID भरेंगे उसके बाद यहाँ फिर डेटा बर्द भरेंगे फिर सेलेक्ट आप एक्जाम सिटी फिर इसको वेरिफाई हुमेन मतलब वेरिफाई करना है 5 प्लेश टू कितना होता है यह कुछ भी आपको दे देगा तो यहाँ पर लिखना है तो इसके बाद यहाँ पर सेल्च करेंगे तो आपका अडिमिट कार्ट खुलके आ जाएगा उसके बाद यहाँ पर रोल लंबर अगर रोल लंबर तो भी आप पता नहीं होगा यहाँ पर देगिए जिससे आपको कुछ नहीं पता है आप यहाँ पर अपना नेम भरके फादर्स नेम डेटा बर्त सिलेक्ट आफ यूर एक्जाम सिटी मतलब आपकी इस एक्जाम सिटी कौन सी है कहां से आप भरे हैं फाउम और यह वेरिफाई करना है फिर यहाँ पर सर्च करना है आपका एडमिट कार्ड खुलके आ जाएगा एडमिट कार्ड आपका कुछ ऐसा खुलके आएगा तो इसमें अभी यह एक्जाम डेट दी रहेगी आपको इसका एडमिट का आप एक एक चार से पांस दिन पहले ओपन कर सकते हैं जिससे आपको डाउनलोड हो जाएगा तो इसमें आपका नेम आप फादर से नेम एडरेस सब को लिखा रहेगा तो इसमें आप देख सकते हैं तो आप लोग सिम्पली जाएए और देखिए आपका एक्जाम डेट एक्जाम जिटी क्या है अगर आपको ये चैनल करें अच्छी लिए अच्छी लिए लाइक और कमेंट जरूर करें और वीडियो को जाएज ज़्यादा सेर करें ताकि सभी लोग अपना एडर्मिकार देख सकें